सोक संतप्त, सभी देशवासियों और उपस्तित महानुभाव अगल जी हमारे बीच नहीं है जीवन कितना लंबा हो, यह हमारे हाथ में नहीं है लेकिन जीवन कैसा हो, यह हमारे हाथ में है और अटल जी ने यह जी करके दिखाया कि जीवन कैसा हो, क्यों हो, किसके लिए हो, कैसे हो और जीवन सच्चे अर्थ में वो ही जी सकता है, जो पल को जीना जानता है और पल पल को जिसने जी करके जिन्दगी को समारा, सजाया, और जन सामान्य के लिए खपा दिया किशोर अवस्था से लेकर के जीवन के अंत तक सरीर ले जब तक साथ दिया वे जीए देश के लिए, देश्वासियों के लिए, उसलों के लिए, सामान्य मानवी के अर्मानों के लिए और उस काल में, राजनिती की जीवन में, जब राजनिती की मुख्यधारा के निकट परती, कोई अन्य विचार या विवस्था दूर दूर तक नजर नहीं आती थी, कि इतना ही नहीं, देश का एक लंबा कालखन सार्वजिनिक जीवन में, खास करके राजनितीक जीवन में, छुवा छुद का कालखन रहा, अपमानित होने के पल पल प्रयास होते थे, जेलना पड़ता था, उपेशा, उपहास, अपमान, इन सारी मुसिबतों से बीच से, एक विचार के प्रति प्रतिवद्धता के कारण, राष्ट के प्रति प्रति पूर्म समर्पन होने के कारण, सुन्य में से सुरुष्वी का निर्बार कैसा होता है, उसे करने वालों में एक महापुरुष, अटली विहरी वाजबाई, अग्रिम पंक्ती में उनका नाम है, इतना लंबा कालखन विपक्ष में रहना, और विचार की धार को कहीं खोट नहीं आने देना, लोक्तंत्र के मुल्भु चिंतन को, पूर्ण तया समर्पित रहते हुए, संसदिय लोक्तंत्र की हर परंपरा का गवरवगान करते हुए, जन सामानने के लिए आवाज बन करके जीना, और जब अवसर आया, तो जीवन को, उन सपनों को पूरा करने के लिए लगा देदा। वे नाम से ही अटल थे सा नहीं। उनके विहवार में भी रग रग में वो अटल भाव नजर आता है। 1998, 11 माई, प्रोख्रांट विटियर, सारी दुनिया के लिए भारत का अनू परिक्षान चोकाने वाला था। और हिंदुस्तान में भी दस्रकों से तैयारी हो चुकी थी, लेकिन हो नहीं पा रहा था। यह अटल थे, जिसके अटल निर्ने ने कर दिया। लेकिन 11 माई, एक प्रकार से वो हमारे देश के वैज्ञानिकों की सिद्धी थी। और अटल जी ने भी उसे वैज्ञानिकों को समर्पित किया था। लेकिन 11 माई को अनुपरिक्षन के बाद सारे विश्वने प्रतिबन लगा दिये, सैंक्षन लग गए। बहुत बड़ी दुनिया हिंदुस्तान के खिलाप हो गए। उस समय के धिन्दुस्तान के हालात में किसी का भी रुक जाना, ठैर जाना, जुक जाना स्वाभाविक था। लेकिन ये अटल थे, ग्यारा मैं को पराक्रम अगर वैज्ञानी को अगता, तो तेरा मैं को दुबारा उन्होंने अनुपरिक्षन करकर के विश्व को चुनोती दी थी, कि भारत अटल है, भारत जुकने वाला नहीं है। और यही सामर्थ होता है, जो विश्व के अंदर भारत के अपने एक पहचान प्रस्ठापित करता है। आज उत्राखंड हो, छतिस गड़ हो, जारखंड हो, उन तीनों राज्जोंने, राज्जे पुनरचना कैसे होती है, राज्जों के बीक में विभाजन कैसे होता है, किसी भी प्रकार की कटूता के बीना, व्यवस्थाओं के अंदर अफ़रा सफरी के बीना, एक उत्तम तरीके से लाजनितिक मरियादाओं के बीच, सब को साथ लेकर के निर्णे करने की प्रक्रिया। और आज देश नतीजे देख रहा है, कि तीनों राज्जे अपने बल्बूते पर राष्ट की विकास यात्रा को आगे बढ़ाने में, बहुत बड़ी भुमिक आदा कर रहे हैं, बाजपाई जी के दीग दर्ष्टा नित्रुत्व और कर्तुत्व का ही प्रणाम था, कि हमें हमारे सामने इन तीन राज्जों को हम पनप्ते देख रहे हैं, बिना कोई संगर्ष के, बिना कोई कटुता के, ये चीजे चल रही हैं। छुवा छुद के सिकान, अटल जी की सरकार बनी, तेरा दिन चली, कोई सांथाने को तयार नहीं था, कोई भी राजलीती से डिग जाता, हिल जाता, रास्ता छोड देता, लेकिन उन्हें अपने आप पर भरोसा था, देश के जन सामाने पर भरोसा था, देश की आशा, आकांच्छाओं की, अपेच्छाओं की जो लबस थी, जिस पर रीजिनल एस्पिरेशन को ओनर करते हुए, सब को साथ लेकर के चलने की प्रक्रिया को प्रारब हुआ, और आज देश, उन दो दिशा में, लोक्तंत्र को मजबूत बना रहा है, जहां कुछ दल एक जगा पर इखटे हुए हैं, कुछ दल दूसरी जगा पर इखटे हुए हैं, लेकिन इसको सफलता पुर्वक पार करन का काम वाजपाई जी के दिर्ग द्रश्टी के काड़ों को था, अंतररास्तिय मंच पर हिंदुस्तान कश्मीर को लेकर के जवाब देता रहता था, हर बार कश्मीर को लेकर के भारत को घेर लिया जाता था, ये वाजपाई जी की दिर्ग द्रश्टी थी, विदेश मंत्री के रूप में काफी अनुभव था विजेश के विशयों पर पार्लामेंट में उनकी अपनी विद्वत्नापुर्ण बाते देश सुनी थी जब उनको दाइच्व मिला उन्होंने बड़ी कुसलता पुर्वक विश्व के पूरे नेरेटिव को बदल दिया कि कश्मीर चर्चा क को दो हिस्सों में सफलता पुर्वक के भांट करके सारी विश्व को आतंग बात के मुद्दे पर भारत के साथ लाने के लिए वो सफलता पुर्वक आगे पड़े अंगिनत गुड गवर्नस की बात हो नेतृत्व की बात हो दल को आगे भढ़ाने की बात हो अंगिनत काम व पाजपाईजें हमारे बीच में नहीं है। मेरे जैसे करोडों कार करता है जिनको उनके सांत रहकर के चलने का मोगा मिला है। कार करने का मोगा मिला है। उनके लिए खालीपन बहुत बड़ा है लिकिन उनका पुन्य स्मरन करते हुए पल पल जिस प्रकार से वो जीए हैं उसे जी करके हम उने आने वाले अपने कारकाल के दर्व्यान हमें इस्वर ने जितनी भी जिन्दगी दी है उस जिन्दगी को उन सपनों को पूरा करने के लिए आहूत करने के लिए प्रेना मिलती रहे और हम उसको करें यही सबसे बड़ी सरफ धांजली होगी कोई कल्पना कर सकता है आज ही दुसान में और जिस प्रकार की दुनिया है दस सांसक जो महापुरुष राजलीति मंच पर कहीं नजर नहीं आए राजलीति मंच की चर्चा में कहीं न हो पूरी तरह अलीप्त दस साल सारवजरी जीवन में बहुत बड़े होते है दस साल तक एक गुम्नाम अवस्ता की जिन्दी की बात उस व्यक्ति की बिदाय को जिस प्रकार से देश ने सरद्धा दी जो सम्मान दिया शायद ही कोई ऐसी घट्था की कलपना भी कर सकता है कि दस साल के इतने बड़े अंतराल के बाद भी लोगों के दिलों पर इसी प्रकार से चाहे रहना यह अपने आप में उनकी जिन्दगी का जीता जाकता सबूत है कि मैं सरद्धे अटल जी को सरद्धान जी देले के लिए सब्दों के सहारे जादा कुछ कहने ही पाहूंगा लेकिन कल एसियन गेम्स में जब हिंदुस्तान का एक बेटा चोबिस प्रिस साल का बेटा बजरंग पुनिया गोल मेडल जीतता है भारत को पहला गोल मेडल मिलता है और मैं मानता हूं साइद बजरंग पुनिया ने कभी अटल जी को देखा नहीं होगा कभी मिलना का तो सवाल नहीं उठता है और जब अटल जी सक्रिये थे तब बजरंग की उमर दस बारा साल रही होगी वो गोल मेडल जीतने के बाद कहता है मैंने आज कहीं पढ़ा कि मेरा ये गोल मेडल मैं आटल जी को समर्पित करता हूँ मैं समर्ता हूँ इस से बड़ी जिंदगी की उचाई और सफलता कोई हो नहीं सकती है जो आने वाली पीडियों को भी प्रिना दे रही है ऐसे इस महापुरुस को सद्धा पुरवक नमन करते हुए मैं मेरी बाणी को विराम देता हूँ